हेलो फ्रेंड्स, मैं रज़ी अमान आपको अपने चैनल gardening on rooftop एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। दोस्तों की जैसा कि आप देख के समझ गए होंगे कि आज का वीडियो काफ़ी शानदार होने वाला है। तो आपके सामने ये मेरा प्लांट दिख रहा है, इसके पहले से भी दो तीन वीडियो अवेलेबल है, लेकिन आज की ख़ास वीडियो इसलिए ख़ास है क्योंकि आप इस प्लांट पे दो ये जो ख़ास चीज़ें नज़र आ रही होंगी, ये तो प्यारे प्यारे से मैंगो फ्रूट। तो दोस्तों इस प्लांट के बारे में पूरी डिटेल में आपसे बात करूंगा, लेकिन उससे पहले प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वो ना बजने वाला जो बेल आइकन है उसको ज़रूर टच कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस प्लांट के बारे में बात करना। दोस्तों ये एक थाई मैंगो है, हमारे यहाँ लोकल लैंग्वेज में इसे सदाबहार मैंगो भी कहा जाता है। सितंबर की आज 16 तारीख हो गई है और इसमें अभी भी फ्रूट लगे हुए हैं। देखिए दोस्तों फ्रूट का साइज़ आप मेरे हाथ पे देख सकते हो कि कितना अच्छा इसका फ्रूट का साइज़ लगा हुआ है। तो ये दो फ्रूट इसमें लगे हुए हैं। इस पर फ्लावर तो बहुत ज़्यादा आते रहते हैं, लेकिन दोस्तों हमारे यहाँ टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई हो गया था बीच में कि फ्लावर जितने भी है वो ब्लैक होके बर्न होके गिर गए थे, लेकिन ये दो फ्रूट सर्वाइव कर गए और ये अच्छे से ग्रो होने लगे। ठीक है, तो इसके एक बार क्लोज़ अप लुक ले लीजिए दोस्तों। तो आप लोगों ने इस प्लांट को अच्छे से देखा, इसमें फ्रूट अभी भी फ्लावरिंग हो रही है, दो फ्रूट लगने के बाद भी। इसकी टोटल हाइट दोस्तों लगभग ढाई फीट है, ढाई फीट से ज़्यादा इसकी हाइट नहीं है। और ये जो फ्लावर है उसको साइज़ लेके बता रहा हूँ, बहुत ही कम हाइट में और काफ़ी थिकनेस इसकी अच्छी है, एक अच्छा bonsai मटेरियल है, लेकिन इसमें फ्रूटिंग हो रही है, ये तो सोने पे सुहागे वाली बात हो गई दोस्तों। काफ़ी टाइम से मैं इस पर सोच रहा था कि इस पर अच्छी से फ्रूटिंग हो और आप लोगों के साथ शेयर करूं, तो आज वो दिन आ गया है। जैसा कि आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि ज़रूर बताऊंगा अगर इसमें फ्रूट लगेंगे तो। बहुत सारे लोगों की क्यूरीज भी इस पर बहुत ज़्यादा थी। ठीक है, तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आप लोगों के लिए सामने ये पौधा लेके।
और चलिए दोस्तों बात करते हैं कि ये इस पर बारह महीने फ्रूट लगते हैं, इसका बारह मासी जैसा नाम है, तो बारह महीने फ्रूट लगना पॉसिबल नहीं है। खासकर जैसे दिल्ली जैसे एनवायरनमेंट में जैसे टेम्परेचर यहाँ पे रहता है, क्लाइमेट रहता है, यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। कुछ कुछ जगहों में जैसे थाईलैंड वगैरह में इसको ये पॉसिबल है, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर यहाँ से जो एनवायरनमेंट है वो यहाँ से बहुत ज़्यादा अलग है। तो दिल्ली में ये लगभग साल में तीन या चार बार इसमें फ्रूटिंग लग जाती है, क्योंकि टेम्परेचर गर्मियों में दोस्तों इसमें दिल्ली में forty degree temperature, forty seven degree temperature पे हम दो मिनट धूप में रह नहीं सकते। तो ये बेचारे पौधे कैसे अपने आप को सर्वाइव ही कर लें, ये बड़ी बात है दोस्तों। इसके जो फ्लावर होते हैं वो बिल्कुल ही आते ही ये बर्न हो जाते हैं और ब्लैक होके गिर जाते हैं, तो इससे फ्रूट लगना तो पॉसिबल ही नहीं है। जैसा गर्मियों का सीज़न हल्का सा गया, जो लू चलती थी वो ख़त्म हुई, हवा में थोड़ा सा मॉइस्चर आया, थोड़ा सा टेम्परेचर लो हुआ, तो यहाँ इसने दो फ्रूट प्रोड्यूस किए, दो शानदार जो आपको सामने जो फल नज़र आ रहे हैं वो इसने प्रोड्यूस किए, क्योंकि टेम्परेचर थोड़ा सा लो हुआ है। जैसे मेरे ख्याल से अभी तक जितना भी मेरा अनुभव रहा है इस प्लांट के बारे में, तो वो ये thirty five to forty two degree temperature में ये काफ़ी अच्छा सर्वाइव करता है। इसमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग भी होती है। जैसे टेम्परेचर हाई होता है तो ये सारा का सारा अपना जो ताकत है, मॉइस्चर है, वो अपने आप को स्टेबल रखने में लगा देता है और ये फ्रूट प्रोड्यूस नहीं कर पाता। ठीक है दोस्तों, तो सिंपल सी बात है। अब बात करेंगे दोस्तों इसकी शानदार केयर की कि इसको केयर कैसे करते हैं और कौन-कौन से लोग कौन-कौन सी जगह पे इसको लगा सकते हैं। देखो देखो अगर बहुत ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती हैं आपके यहाँ पे, तो जैसे साल के बारह महीने सर्दियाँ रहती हैं तो उसको आप नहीं लगा सकते दोस्तों, क्योंकि इसको थोड़ा सा टेम्परेचर हाई भी चाहिए। इतना हाई भी नहीं कि इसको थोड़ा सा डैमेज हो जाए, लेकिन इसको टेम्परेचर चाहिए। जब ये बिल्कुल ही टेम्परेचर तीन या चार पाँच डिग्री तक चला जाता है तो ये डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है। इसकी जो लीव्स होती हैं दोस्तों वो ग्रो करना बंद हो जाती हैं, हल्की हल्की बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन हो जाती हैं और मोटी हो जाती हैं। और उससे ज़्यादा अगर नीचे टेम्परेचर जाता है तो ये सारी की सारी पत्ती अपनी लूज़ कर देता है। तो दिल्ली जैसे नॉर्थ इंडिया में इसको आप लगा सकते हो, खेतों में भी लगा सकते हो, जो ग्राउंड है वहाँ पे भी लगा सकते हो, लेकिन अगर आपके पास टेरेस गार्डन है तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। आप इसको लगाइए अपनी छत पे और छत की खूबसूरती बढ़ाइए। तो हमारे जो पड़ोसी है काफ़ी अमेज़ हो जाते हैं कि आपने ये गमले में कैसे लगाया। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, ये ग्राफ्टेड पौधा है तो थोड़ा सा स्पेस मिलेगा, थोड़ा सा इसको अच्छा सा फर्टिलाइज़र, थोड़ा सा अच्छा सा एनवायरनमेंट मिलेगा, तो इसमें फ्रूटिंग करनी ही करनी है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि इसमें मेरा कोई कमाल है।
तो मैं अमेज्ड हूँ कि ये मेरे पास ये पौधा अवेलेबल है, जो डेढ़ साल पहले मैंने परचेज़ किया था। तो आज उसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिल रहा है दोस्तों। तो लोग देखते हैं, बातें करते हैं इसके बारे में, काफ़ी खुशी मिलती है। तो इसकी केयर काफ़ी आसान है दोस्तों, आप इसको फुल सनलाइट में रखिए, ये मरेगा नहीं दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा हार्ड प्लांट होता है, लेकिन कुछ ज़्यादा हाई टेम्परेचर में थोड़ी सी लीव्स इसकी जो जो पॉइंट होता है ऊपर का, वहाँ पे जो पॉइंटेड लीव्स होती हैं वहाँ पॉइंट इसका ब्लैक हो जाता है और कुछ नहीं होता। और टेम्परेचर लो में भी ये अपने आप को स्टेबल रखता है, सर्वाइव कर जाता है। फ्रूटिंग कंडीशन आपको बता दिया मैंने इसकी कि forty thirty five to forty two degree temperature में ये फ्रूटिंग करेगा अगर इसकी अच्छे से आपने केयर कर रखी है। तो सॉइल मिक्सचर है दोस्तों, उसके बारे में बात करते हैं। सॉइल में आप फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल जो हमारी देश की मिट्टी है वो आप ले लीजिए। अब thirty percent thirty to twenty five percent आप वर्मी कंपोस्ट ऐड कर दीजिए, उसमें टेन परसेंट कोकोपीट और बाकी के जो हिस्सा पार्ट बचता है आप उसमें सैंड या बजरी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों वेल ड्रेन्ड सॉइल इसके लिए बनाइए। गमले के लिए जितने भी पौधे हैं मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि वेल ड्रेन्ड सॉइल इसके बनाइए, क्योंकि गमला में बहुत ही लिमिटेड ऑप्शन होते हैं प्लांट के लिए। उसी में उसकी रूट्स भी सर्वाइव करना है, उसी में उसको अपने फूड भी प्रोड्यूस करने हैं, जो वहाँ से पानी भी लेना है, तो बहुत सारे काम जो इसको करना है। तो इसके लिए जो रिसोर्सेज होते हैं गमले में काफ़ी कम होते हैं। तो सॉइल अगर आपने अच्छी बनाई है तो इसकी ग्रोथ और इसके फ्रूटिंग के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। और प्रूनिंग इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप कभी-कभी सीज़न, जैसे अब बारिश का सीज़न अभी गया है तो उसमें कुछ ब्रांचेस थी इसकी जो काफ़ी बड़ी हो चुकी थी, तो उनको प्रून बैक करके हमको कट बैक करना पड़ा। तो प्रूनिंग की वजह से दोस्तों इसमें फ्लावरिंग जो है उसमें बूस्टअप ज़्यादा मिलता है और फ्लावरिंग काफ़ी ज़्यादा होती है। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें कैसे जो प्रूनिंग के थ्रू जो कॉम्पैक्ट लुक आता है और फ्लावरिंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो प्रूनिंग काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। रेगुलर बेसिस पे आप प्रूनिंग कर सकते हो, क्योंकि ये तो एक बहुत बड़ा ट्री होता है, तो उस हिसाब से अपनी ये ग्रोथ करता है अगर अच्छी से फर्टिलाइजिंग और इसको मॉइस्चर मिल जाता है तो, ठीक है। सॉरी दोस्तों, मेरा ट्राइपॉड टूट गया है, तो इस वजह से थोड़ा सा आपको ये वीडियो में डिस्टरबेंस नज़र आ रही होंगी, फ्रेम हिल रहा होगा। अदरवाइज़ जब ट्राइपॉड मेरा आ जाएगा तो मेरे वीडियो सही होने लग जाएंगी, ठीक है। लास्ट वीडियो में बहुत सारे फ्रेंड ने पूछा कि यहाँ कहाँ से मिलेगा, तो मुझे एक कमलेश नर्सरी दिल्ली पे ये मिल गया था, मतलब लक, लकली मिल गया था। ऐसा कोई नहीं कि पर्टिकुलर कोई प्लेस हो जहाँ पे ये मिलता है। आप अपने लोकल नर्सरी पे भी पूछिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए, या पूना या कलकत्ता से जब उनका माल आता है तो आप लोगों के लिए वो मंगा देंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि स्पेशली एक किसी एक प्लेस पे ये मिलता है दोस्तों, ठीक है। आप उसे बुझिए, सदाबहार जो मैंगो होते हैं वो चाहिए। तो एक चीज़ आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि जो प्रूनिंग करने से क्या फ़ायदा होता है। यहाँ से मैंने प्रूनिंग करी और देखिए एक अच्छा सा मुझे शूट मिला और उसमें भी फ्लावरिंग होने लगी। तो प्रूनिंग काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं। यहाँ भी अब सेम रिजल्ट देख सकते हो, यहाँ भी प्रूनिंग करने से, ऊपर प्रूनिंग करने से नीचे से इसमें फ्लावरिंग होने शुरू हो गई, जैसा कि मैं अब आपको बता रहा था। यहाँ पे भी प्रूनिंग करी, यहाँ पे भी कुछ देर में फ्लावर आ जाएंगे। यहाँ पे भी प्रूनिंग करी है मैंने, यहाँ पे भी कुछ शूट्स निकल रहे हैं फ्लावर्स के। तो प्रूनिंग काफ़ी अच्छी चीज़ है और इसमें थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लुक भी आता है। तो ये था मेरा एक वीडियो दोस्तों, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने पौधों का ध्यान रखिए। नमस्कार।